हेलो फ्रेंज वेल्कम बैक टू माइ अनडर वीडियो आज मैं आई हूँ निलासल पहार में स्थेट कमाइखा टेंपल पर जो है ग्वाहती असाम में कमाइखा टेंपल भारत के इकाउंट सक्ति पिथो में से एक है आज के वीडियो में मैं आपके साथ सियर करूंगी क्या है रहने का जगा कहां मिलेगा प्रसाथ कहां मिलेगा भी आई पे और जैनेरल लाइन क्या है मंदीर के अंधर जाने के लिए क्या-क्या बातों का ध्यान रखना परता है और कमाइखा टेंपल को एक सक्ति पिथ क्यू माना जाता है तो आप लास्त तक वीडियो जरूर देखिए सबसे पहले बात करते हैं यहां कैसे पहुचेंगे गौहती एरपोर्ट से मंदीर का दिस्टेंस है 20 किलोमीटर अगर आप फ्लाइट से आ रहे हो तो एरपोर्ट से आपको डाइरेक कैप मिल जाएगा मंदीर तक और मंदीर के पास ही लॉज या होटेल पर आप र देखिए एक से ईट्री जाता है एक जेनेरल लाइन और दूसरा क्या व्याइपी से जुटी दिया जाता एट के यह लिए जिसका प्राइस है थाफ पाइफ स्वारनू रूपिष पर परसंब यह स्ट खत्म होचा से तो एंग दिन में और दूश्रा द्री नहीं दिया जात अगर आपको मंदिर के अंदर जाके देवी मा का दर्शन करना है तो आपको अरली मॉर्निंग ही यहाँ पर जाना परेगा और टिकेट कलेक करना परेगा ताइमिंग की बात करें तो जेनेरल लाइन में आपको लगेगा 7-8 आवर्स और विएपी लाइन पर लगेगा आपको 4 टू 5 आवर्स तो टिकेट मिलने के लिए आपको यहाँ पर 3-4 एम को ही आना परेगा और आप तभी मंदिर के अंदर जाके देवी मा का दर्शन कर सकते हो अगर आप आरली मॉर्णिंग नहीं आ सकते हो तो आपको टिकेट नहीं मिलेगा लेकिन आप मंदिर दर्शन दो कर स सकते हो बाहर बहुत सड़े ऐसे मूर्टिया है माता के जहाँ पर आप पूजा कर सकते हो पूजा के सामकरी भी दे सकते हो वहाँ पर बहुत सारे पूजारी रहते हैं तो आप एक कोई पूजारी को मिलके यह सब पूजा कर सकते हो अब आती है बात की लोग इतना टाइम ल घेना हुआ है माना जाता है कि सती माता को लेके जब वो लेनात का तुखरे कर रहे थे तभी भगवान भीष्णु ने सुदर्सन सक्रसे सती माता का कई तुक्र से कर दिया था ताके फोलेनात का तुक्रा गिरा था वहाँ पर एक एक सक्तिपीत बन गया था और कामेखा देभी मंदीर भी वही एक सक्तिपीत है और यह सक्तिपीत महा सक्तिपीत बन गया है और कामेखा देंपल में माता का योनी गिरा था तो यहां पर माता का योनी का पूजा होता है और यह सक्तिपीत बहुत पावरफुल माना जाता है और लोग दूर दूर से आते हैं यहां दर्शन करने के लिए अपनी मनोकामनाई लेके और माइनता है कि लोगों की मनोकामनाई यहां पर सारी पूरी होती है इसलिए इतनी लंबी लाइन लगा के लोग माता का दर्शन करते हैं मंदीर में एंटर करने के बाद राइट साइड में में एक सोभाइग कुंध है यहाँ पर पैर ढोने या नहाने से सब पाप धूल जाते हैं यही माइननता है कि यहाँ पर एस सीरिया भी बनाया हुआ है कून के सारू तो आप ठक जाओगे तो यहाँ पर फोड़ा रेस्ष भी कर सकते हो यहाँ पर नेवी मां का मूटी भी है और यहाँ पर भी पुजा होता है यहाँ पर शोटी के बच्चों का मुंदन भी होता है माता से सच्छे दिल से मांगी हुई हर मनुकामनाई यहां पर पूरी होती है कामाइखा मंदीर में हर साल अम्भुवसी मेला होता है जून महिने में तभी तीन दिन के लिए मंदीर का द्वार बंध होता है और अभी ग्वाती और असाम में सब मंदीर बंध रखते हैं और पूजा भी नहीं करते हैं सौथे दिन मा का मूर्ति का बैडी गनुस्थान करके मंदिर दर्शन के लिए खोल दिया जाता है। अंबुबसी मेले में भारत के कोने कोने से साधु, अगोरी, संत आते हैं माता को दर्शन करने के लिए। प्रशाद के साथ अंबुबसी के भक्तों को मिलता है एक लाल बस्त्रा। अंबुबसी के एक ही दिन पहले माता के प्रतिमा के पास सफेद कप्रा बिचा दिया जाता है। तिन दिन बाद जब माता का दुआर खोला जाता है तब ये बस्त्र रक्तबस्त्र बन जाता है और ये दिब्ब बस्त्र को अंबुबसी बस्त्र कहा जाता है और ये भक्तों को दिया जाता है प्रशाद के रूप में ऐसा माना जाता है कि अंबुबसी में माता को मासिक धरम चलता है तो इसलिए तीन दिन तक मंदिर बंध रफते हैं मंदिर जाने के रास्ते में ही आपको एक अन्ना सेवा सेत्र मिलेगा जहाँ पर रोज महाभोग दिया जाता है उसका ताइमिंग है 12 बजे से 3 बजे तक वहाँ पर फ्री कूपन मिलता है और आप वहाँ जाके भोग ले सकते हो कामाइखा मंदिर पर अभी भी बली प्रथा सल रहा है रोज सुवह एक बकरी का बली दिया जाता है और उसके बाद ही पुजा स्टार्ड होता है बहुत सारे भग बकरी दे के जाते हैं कामाइखा के सामने बली देने के लिए कोई-कोई लोग कबुतर को भी दा से मैंने बात किया था तो मुझे पता चला कि एक जोड़ी कबुतर का प्राइस है 500 रुपीज और बकरी 7000 से 8-9000 तक बिका जाता है बहुत भक्त यहां पर आते हैं और बकरी और कबुतर लेके पूजा करके यहां पर ऐसे ही छोड देते हैं यहां पर आपको सारों तरफ ब पाइन भरना परेगा मंदिर के सारों तरफ इतने भी मूर्टिया है उसमें आप दिन में किसी भी ताइम पर आके पूजा कर सकते हो और यह एक मूर्टी है यहां पर पैचे सिपकाया जाता है और ऐसे पूजा किया जाता है दिया और अगर्बत्ती लगाने के लिए बाहर ही ऐसे जगर बनाया है और यहां पर सब लोग दिया और अगर्बत्ती लगाते हैं यहां पर नारियल फोर के ऐसे आधा माता के सामने दिया जाता है और आधा अपने पास रखा जाता है मंदीर पहुशने से पहले सारो तरफ आपको ऐसे बहुत सारे दुकाने दिखाई देंगे जहाँ पर आपको पूजा के सामगरी मिलेंगे और उसके साथ यहाँ पर आपको ऐसे बहुत सारे स्टीकर्स और फोटोज भी मिलेंगे मंदिर के और रुड्राक्स के माला यहाँ पर बहुत भीके जाते हैं जो बहुत भक्तों लोग बहुत सारे यहाँ पर रुड्राक्स भी खरीट के लेके जाते हैं और रुड़ाक्स कैसे बनते हैं मुझे एक सॉप में डिखाई देया तो यहां पर ऐसे कच्छे रुड़ाक्स को विगो के रखते हैं और step by step इसका मतलब stage change होता है और last में हम लोगों को यह रुड़ाक्स मिलता है जिससे माला बनाया जाता है। रुड्रक्स के माला पहनना बहुत शूब माना जाता है। तो हम लोग ने देवी मा का दर्शन कर लिया है। कमर्खा देवी टेंपल को एक महा सक्तिपीछ माना जाता है। मा के उपर विश्वास रखें, जो भी भक्त इहां पर आते हैं, उनके मनोकामनाएं जरूर पूरी होती है। अगर आपको और कोई इन्फोमिशन चाहिए, कमर्खा देवी टेंपल के उपर आप कमेंट बक्स में पूछ सकते हो। तो फ्रेंज, अभी हम लोग कमेंट देवी टेंपल विजिट कर गए आगे हैं और आपको भी मैंने दर्शन करा दिया है। आज का वीजियो मैं यहाँ पर यह खतम करते हूँ। वीडिओ आज सलेगे तो वीजियो को लाइक किजिए और आप मेरे सेनल में नए हो तो सेनल को सब्क्राइब जरूर कीजिए। विल्टियो और एक नए वीडियो के साथ सब तक के लिए बाई बाई और टेक केर